नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हो semester6 डीसीए पेपर थर्ड का जो है आठवां महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाने के बहुत अधिक चांस है। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, 1919 के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के दोषों का परीक्षण करें। 1909 में जो है मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम लाया गया था। आपको पूछा गया है कि जो 1919 में मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम लाया गया था उसमें क्या दोष था। 1919 के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम को भारत परिषद अधिनियम भी कहा जाता है। तो आपको अगर भारत परिषद अधिनियम भी पूछा जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है। भारत परिषद अधिनियम को जो है 1909 में ब्रिटिश संसद द्वारा पारित एक अधिनियम था। इसे लाने का उद्देश्य क्या था? तो इसे लाने का जो उद्देश्य था, भारत में उस समय जो है स्थिति काफी बिगड़ चुकी थी, इसलिए तत्कालिक कानून व्यवस्था में सुधार लाना चाहता था ताकि भारत में जो स्थिति बिगड़ गई है उसमें सुधार लाया जा सके। इस समय भारत का जो वायसराय था वो लॉर्ड मिंटो था और जो मार्लो था वो राज्य सचिव था, जिसके कारण इस अधिनियम का नाम क्या पड़ गया, तो जिसके कारण जो है इस अधिनियम का नाम मार्ले मिंटो अधिनियम से भी जाना गया। भारत परिषद अधिनियम को 1909 ईस्वी में पारित किया गया था ब्रिटिश संसद द्वारा, ताकि भारत में जो तत्कालिक स्थिति बिगड़ चुकी है वहां पर कानूनी रूप से सुधार किया जा सके और भारत में स्थिति को बेहतर किया जा सके। अब जानते हैं 1909 के जो है मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम क्या था। 1909 के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम द्वारा भारत में पहली बार जो है चुनाव प्रणाली के सिद्धांतों को मान्यता मिली, यानी चुनाव प्रणाली को यहाँ पर रखा गया। ब्रिटिश सरकार द्वारा इस सुधार को लाने के पीछे दो प्रमुख कारण माना जाता है। और पहला कारण माना जाता है कि हिंदू और मुसलमानों के बीच जो है वापस में लड़वाने के लिए ही 1909 के अधिनियम को लाया था। मुसलमानों और हिंदुओं के बीच फूट डालकर जो है इनको वापस में लड़वाना चाहता था। दूसरा कारण यह माना जाता है कि 1906 ईस्वी में आगा खां के नेतृत्व में जो है मुसलमानों का एक प्रतिनिधित्व मंडल कहाँ गया, वायसराय लॉर्ड मिंटो के पास जाकर मिला और कहा मुसलमानों के लिए भी जो है अलग निर्वाचन क्षेत्र होनी चाहिए। लॉर्ड मिंटो से मिलकर मुसलमानों के लिए जो है पृथक निर्वाचन की मांग की और कहा कि मुसलमानों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में प्रतिनिधित्व दिया जाए, यानी कि मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग की गई। यानी मुसलमानों के लिए जहां पर मुसलमान बहुल क्षेत्र है वहां पर उनके सीटों को आरक्षित करने के लिए कहा गया और कहा गया मुसलमानों की जितनी जनसंख्या है उसके अनुपात में उनको प्रतिनिधित्व दिया जाए। मार्ले मिंटो अधिनियम या भारत परिषद अधिनियम के प्रमुख दोष हैं जो इस प्रकार से है। आपको अगर मार्ले मिंटो अधिनियम पूछा जाए या भारत परिषद अधिनियम पूछा जाए, ये दोनों सेम है, आप आसानी से इसका आंसर लिख सकते हो। मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 की जो है क्या विशेषताएं थी, तो सुधार की पहली विशेषता यह थी कि इसके स्थापना के बाद केंद्रीय विधान परिषद की संख्या जो 16 थी उससे बढ़ाकर कितने कर दी गई, 60 कर दी गई। इसके अलावा उन्नीस के मार्ले मिंटो सुधार ने प्रांतीय विधायकों की संख्या को भी बढ़ा दी। बंगाल, बम्बई, मद्रास प्रांतों के लिए संख्या सिर्फ 50 थी। इसके अलावा केंद्र और प्रांतों में जो है विधान परिषद के सदस्यों को भी चार श्रेणियों में विभाजित किया था। केंद्र और प्रांतों में जो विधान परिषद था वहां पर सदस्यों को चार श्रेणियों में बांटा गया था, जिसके आधार पर पूरे देश में शासन व्यवस्था चलानी थी, यानी केंद्र स्तर पर और प्रांतों में शासन व्यवस्था चलानी थी। जैसे कि मनोनीत सरकारी सदस्य हो गया, निर्वाचित सदस्य हो गया, मनोनीत गैर सरकारी सदस्य हो गया और पादेन सदस्य हो गया। ये क्या होता है, जिसको ब्रिटिश सरकार चुनती थी उसे जो है मनोनीत सरकारी सदस्य कहा जाता था। निर्वाचित सदस्य क्या था, तो जो निर्वाचन के द्वारा यानी जनता के द्वारा जो सदस्य चुना जाता था विधानमंडल में उसे निर्वाचित सदस्य कहा गया। मनोनीत गैर सरकारी सदस्य क्या हो गया, यानी गैर सरकारी का मतलब होता है कि वो सरकारी व्यक्ति नहीं होता था, कोई भी हो गया, जैसे जमींदार हो गया, जैसे कि राजवाड़े हो गए या कोई भी जागीरदार हो गया, तो उन सभी को जो है चुन लिया जाता था, तो वो गैर सरकारी व्यक्ति हो जाता था, जिसके कारण उन्हें मनोनीत गैर सरकारी सदस्य कहा जाता था। इनको जनता के द्वारा नहीं चुना जाता था, इनको जो है सरकार के द्वारा ही चुना जाता था, लेकिन ये गैर सरकारी था। पादेन सदस्य क्या होता था, पादेन सदस्य उसे कहा जाता था जैसे कि जो ब्रिटिश अधिकारी का मंत्रिमंडल था एक प्रकार से उसे पादेन सदस्य कहा जाता था। इसमें आठ सदस्य होता था, एक गवर्नर जनरल और उसके अलावा आठ अन्य सदस्य होता था, उन्हें पादेन सदस्य कहा जाता था, जो ब्रिटिश संसद द्वारा उन्हें चुनकर भारत भेजा जाता था। इसके अलावा जो है मुसलमानों को पृथक निर्वाचन के अधिकार और शक्तियां भी दी गई। 1909 में जो है मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का भी अधिकार दिया गया। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग बनाना है सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली की शुरुआत। 1909 के जो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम था, इसके तहत जो है सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली भारत में प्रारंभ कर दी, यानी जातिगत व्यवस्था कर दी गई। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जातियों के सीट को रिजर्व कर दिया गया। जिस जाति का वहां पर अधिक जनसंख्या थी वहां पर उनकी अधिक सीटों को दिया गया, क्योंकि मुसलमानों को अलग प्रतिनिधित्व विधान परिषद में दिया गया। तो जब मुसलमानों को अलग प्रतिनिधित्व दिया जाएगा विधान परिषद में, तो एक प्रकार से सांप्रदायिक चुनाव तो हो ही जाएगा। बाद में सरकारी नौकरियों में भी मुसलमानों के लिए स्थान सुरक्षित किया जाने लगा। बाद में जो है मुसलमानों के लिए नौकरियों को भी आरक्षित किया गया और यहीं से मुसलमानों और हिंदुओं के बीच जो है वापसी संघर्ष शुरू होता है। आज जो आप देख रहे हो मुसलमानों और हिंदुओं के बीच हमेशा संघर्ष, इसका कारण तुरंत नहीं पैदा हुआ है, इसका कारण ब्रिटिश के शासनकाल से ही चलते आ रहा है। उन्होंने जो बीज बोया था आज उसी बीज को हम लोग काट रहे हैं। आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा, उन्होंने जो है मुसलमानों और हिंदुओं को आपस में लड़वाने के लिए अलग अलग कानून को लाता था और उन्हीं में से यहाँ पर पृथक निर्वाचन भी करवाया गया सांप्रदायिक आधार पर, जिसके कारण हिंदुओं और मुसलमानों के बीच संघर्ष बढ़ा, जिसके परिणाम स्वरूप सिख, हरिजन, एंग्लो इंडियन भी पृथक प्रतिनिधित्व की मांग करने लगे। जब मुसलमानों के लिए जो है पृथक निर्वाचन की बात कही गई, उनको अधिकार दिया गया, तो यहाँ पर जो सिख थे, हरिजन थे और एंग्लो इंडियन थे, सभी ने जो है अलग प्रतिनिधित्व की मांग की। आपको पता होगा एंग्लो इंडियन उसे कहा जाता है जैसे कि कोई विदेशी यहाँ पर आया और भारतीय महिला से शादी कर लिया तो उसे जो है एंग्लो इंडियन कहा गया है। इस अधिनियम का जो है यह सबसे बड़ा दोष साबित हुआ, क्योंकि अब जो है सांप्रदायिक चुनाव ने वापसी संघर्ष को भारतीयों के बीच और अधिक बढ़ा दिया। ब्रिटिश सरकार द्वारा सांप्रदायिकता का जो बीज बोया गया, उन्होंने भारत में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच कई बार वापसी संघर्ष करवाया। ब्रिटिश सरकार द्वारा जो सांप्रदायिकता के बीज को बोया गया सांप्रदायिक चुनाव के आधार पर, उन्होंने भारत में कई बार हिंदुओं और मुसलमानों के बीच जो है वापसी संघर्ष को करवाया। और माना जाता है दोस्तों कि उन्नीस सौ सैंतालीस के स्वतंत्रता के बाद ही सांप्रदायिक दंगे और भेदभाव समाप्त हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले मुसलमानों और हिंदुओं के बीच हमेशा संघर्ष होता रहता था। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारतीयों को जो है स्वतंत्रता मिला, उसके बाद जो है सांप्रदायिक दंगे जो है समाप्त हुए। उसके बाद आपको नेक्स्ट हेडिंग बनाना है केंद्रीय विधान परिषद की व्यवस्थाएं। केंद्रीय विधान परिषद में चार प्रकार के सदस्यों का प्रावधान था, जैसे कि पादेन सदस्य हो गया, मनोनीत सरकारी सदस्य हो गया, निर्वाचित सदस्य हो गया और मनोनीत गैर सरकारी सदस्य हो गया, जो हमने कुछ देर पहले आपको बताया था कि क्या होता है मनोनीत सदस्य, क्या होता है निर्वाचित सदस्य, क्या होता है मनोनीत गैर सरकारी सदस्य। सबसे पहले हम लोग देखते हैं पादेन सदस्य क्या होता था। गवर्नर जनरल तथा उनके कार्यकारिणी परिषद के सदस्य जो होते थे विधान परिषद में, उन्हें पादन सदस्य कहा जाता था। इस पादन सदस्य की संख्या कितनी थी? नौ थी, जिनमें से आठ जो था वो अन्य सदस्य था, जबकि एक गवर्नर जनरल स्वयं था, यानी खुद था। दूसरा है मनोनीत सरकारी सदस्य। ये क्या होता था? तो मनोनीत सरकारी सदस्य ऐसे अधिकारी होते थे जिनको सरकार द्वारा विधान परिषद में मनोनीत किया जाता था और जिनकी संख्या कितनी थी? अट्ठाईस होती थी। मनोनीत सरकारी सदस्य मतलब हो गया कि पादेन सदस्य द्वारा इन सभी सदस्यों को चुना जाता था, जिनकी संख्या जो अट्ठाईस होती थी। केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषद की जो कुल संख्या थी वो उनहत्तर थी। ये आपको ध्यान रखनी है कि केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद की जो कुल सदस्यों की संख्या थी वो उनहत्तर थी और इन्हीं में से अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग सदस्यों को बांट के रखा गया था ताकि शासन व्यवस्था को चलाने में आसानी हो। जिनमें से सैंतीस जो था वो सरकारी सदस्य था। सैंतीस क्या था? सरकारी सदस्य था। और बत्तीस क्या था? गैर सरकारी सदस्य था। सैंतीस सरकारी सदस्यों में से गवर्नर जनरल जो है अट्ठाईस सदस्यों को खुद मनोनीत करता था, यानी खुद उनको चुनता था। इसके लिए जो है वोट नहीं देने की आवश्यकता होती थी, जनता द्वारा नहीं चुना जाता था, बल्कि सैंतीस सरकारी सदस्यों में से अट्ठाईस सरकारी सदस्यों को मनोनीत करता था कौन? गवर्नर जनरल और उनके कार्यमंडल समिति। तथा नौ सदस्य जो है पादेन रखे गए थे। नौ सदस्य पादेन मतलब एक जो है गवर्नर जनरल खुद थे और इनके जो है आठ अधिकारी और थे जो ब्रिटिश संसद द्वारा चुनकर भारत भेजा जाता था। तो इस प्रकार से टोटल जो है सैंतीस सदस्य हो गया, जो एक प्रकार से सरकारी सदस्य होता था। अब यहाँ पर बच गया बत्तीस सदस्य। इन नौ सदस्यों में से जो है एक गवर्नर जनरल खुद होते थे, जबकि आठ जो होते थे और कार्यकारिणी परिषद के सदस्य होते थे, जैसे कि हमने आपको बताया है। तीसरा पॉइंट बनाना है गैर सरकारी मनोनीत सदस्य। गैर सरकारी मनोनीत सदस्य का मतलब ये होता है कि ये सरकारी सदस्य नहीं होता है, ठीक है, ये जो है गैर सरकारी होता है, जो अलग अलग विभागों से जो है मनोनीत कर लिया जाता है, चुना जाता है, जनता इसको वोट नहीं देती है। केंद्रीय विधान परिषद के लिए यहाँ पर होगा 1909 के अधिनियम के अंतर्गत बत्तीस गैर सरकारी सदस्य थे, जिनमें से पांच गैर सरकारी सदस्य मनोनीत किए जाते थे और ये पांचों सदस्य जो है समाज के विशेष अधिकार प्राप्त वर्गों से होते थे, जैसे कि जमींदार हो गया, राजा, जागीरदार इत्यादि। और ये जो होते थे वो सरकार के पिट्टू होते थे, यानी कठपुतली की तरह होते थे। सरकार जिधर इनको नचाती थी उधर ये नाचता था। अगर बात करें 1919 के जो अधिनियम था उसके अंतर्गत 32 गैर सरकारी सदस्य था। इन गैर सरकारी सदस्यों में से पांच गैर सरकारी सदस्य को जो है मनोनीत किया जाता था और ये पांच गैर सरकारी सदस्य होते थे वो समाज के विशेष अधिकार से ही होते थे, जैसे कि कोई जमींदार हो गया, कोई राजा हो गया, कोई महाराजा हो गया, तो ये सभी होते थे जो सरकार के पिट्टू होते थे। पिट्टू मतलब हो गया उनके जो इशारों पर नाचता था, उनके जो है नियंत्रण में रहता था। चौथा पॉइंट आपको बनाना है निर्वाचित सदस्य। केंद्रीय विधान परिषद के सत्ताईस सदस्य निर्वाचित होते थे, जिनमें से पांच मुसलमानों के सदस्य, छह हिंदू जमींदारों, एक मुस्लिम जमींदार और एक बंगाल के चैम्बर ऑफ कॉमर्स यानी स्थानीय सरकार और एक मुंबई के चैम्बर ऑफ कॉमर्स यानी मुंबई प्रेसिडेंसी के जो प्रशासक थे वो उनके सीटों को आरक्षित की गई थी। उसके बाद बचे तेरह सदस्यों को जो है प्रांतीय विधान परिषद द्वारा चुना जाता था। अगर बात करें दोस्तों बत्तीस गैर सरकारी सदस्य था, बत्तीस में से पांच जो था समाज के विशेष अधिकार से चुना जाता था, तो यहाँ बच गया ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन सदस्य जो है वो निर्वाचित होता था जनता के द्वारा, जिनमें से पांच मुसलमानों के सदस्य होते थे, छह हिंदू जमींदार, एक मुस्लिम जमींदार और एक बंगाल के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के और एक मुंबई के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, इन सीटों को आरक्षित की गई थी। उसके बाद जो तेरह सीट बच गया उनको प्रांतीय विधान परिषद द्वारा चुना जाता था। नेक्स्ट हेडिंग बनाना है कि विधान परिषदों के क्षेत्राधिकार में वृद्धि। इस अधिनियम के द्वारा केंद्रीय तथा प्रांतीय विधान परिषदों की शक्ति तथा अधिकार में वृद्धि की गई। पहले जो अधिकार कम था या सीमित था उनके अधिकार क्षेत्रों में बढ़ाया गया। जैसे कि इस अधिनियम द्वारा विधान परिषदों के सदस्यों को बजट पर जो है बहस करने का अधिकार दिया गया जो पहले नहीं था। इस अधिनियम के द्वारा सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार प्रदान किया गया था। पूरक प्रश्न क्या होता है? तो पूरक प्रश्न जो होता है वह अगर मान लो कोई एक प्रश्न पूछता है और उसी से रिलेटेड कई सारे प्रश्न को पूछा जा सकता है तो उसे पूरक प्रश्न कहा जाता है। जैसे कि आपको अगर कोई प्रश्न पूछा जा सकता है कि आखिर जो है ये संसार कैसे बना, उसके बाद पूछा जा सकता है ये संसार आखिर क्यों बना, ये संसार को किसने बनाया। तो इस प्रकार से जो है संसार से रिलेटेड एक ही प्रश्न है लेकिन अलग-अलग तरीके से पूछा जा रहा है, तो ये पूरक प्रश्न है जो पूरी जानकारी लेने के लिए पूछा जा रहा है। इस प्रकार से जो है सदन में पूरक प्रश्न भी पूछा जाता है।
यानी किसी प्रश्नों के बारे में डिटेल्स में बताने के लिए, जानने के लिए ही पूरक प्रश्न को पूछा जाता है। इसके अलावा सदस्यों को सार्वजनिक महत्व के विषयों पर बहस करने, प्रस्ताव पारित करने तथा मतदान करने का भी अधिकार प्राप्त था। यानी किसी भी सार्वजनिक महत्व के लिए, जैसे शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, इसके लिए जो है चर्चा करने का अधिकार दिया था, बहस करने का अधिकार दिया था और इस पर मतदान भी होता था। अगर अधिक मतदान मिलता था तो इनको जो है लागू कर दिया जाता था, इनको पारित कर दिया जाता था। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग बनाना है सीमित या भेदभाव पर आधारित मताधिकार। मताधिकार मतलब होता है वोट देने की अधिकार। इस अधिनियम के द्वारा जो वोट देने का अधिकार दिया गया था वो तो एक तरफा था और दूसरी तरफ वह जो है सीमित भी था। वहीं दूसरी तरफ सभी संप्रदायों के मतदाताओं को समान अधिकार प्रदान नहीं किया गया था। यानी कि यहाँ पर जो वोट होनी थी वो आज के वोट की तरह नहीं थी, जो सभी नागरिकों को समान अधिकार है। जितना बड़े लोगों के वोट का अधिकार है उतना सामान्य लोगों के वोट का भी अधिकार दिया गया, लेकिन पहले इस तरह नहीं था। पहले जो है जो अधिक अमीर व्यक्ति होते थे, यानी जो जमींदार वर्ग से होता था, जो राजा होता था, जो नवाब होता था, उन्हीं को केवल वोट देने का अधिकार प्राप्त होता था। आम जनता को उसमें वोट देने की अधिकार नहीं होती थी। केंद्रीय विधान परिषदों के चुनाव के लिए निर्वाचन क्षेत्र में केवल उन्हीं जमींदारों को ही मत देने का अधिकार दिया गया था जिनकी वार्षिक आय बहुत अधिक थी। यानी कि केंद्रीय विधान परिषदों के चुनाव के लिए निर्वाचन क्षेत्र में उन्हीं जमींदारों को जो है मतदान यानी वोट देने का अधिकार प्राप्त था जिनकी वार्षिक आय दस हजार से पंद्रह हजार रुपये थी, जो उस समय एक बहुत बड़ी रकम थी। अगर मद्रास की बात करें तो वहां पर मत देने के लिए वार्षिक आय कम से कम पंद्रह हजार से दस हजार भूमि कर होना चाहिए। यानी किसी जमींदार को दस हजार से पंद्रह हजार भूमि कर आता है यानी टैक्स आता है तो वह मतदान दे सकता था। जबकि अगर बंगाल की बात करें तो वहां पर केवल उन्हीं लोगों को जो है वोट देने का अधिकार दिया गया था जो राजा या नवाब थे। अब समझ सकते हो यहाँ पर आम जनता की भागीदारी थी ही नहीं, तो कैसे आम जनता के समस्याओं को सुना जाता। नवाब जो थे, जो राजा था, उनके पास बहुत अधिक धन था, तो आखिर कैसे आवाज उठाएगा? अगर आम जनता होती तो वो आवाज उठाती। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ी समस्या रही थी इस अधिनियम का। मध्य प्रदेश में अगर बात करें तो जो मजिस्ट्रेट की उपाधि रखता था केवल उन्हीं को मतदान देने का अधिकार प्राप्त था। यानी कि अगर कोई राजा या नवाब के कोई बड़े अधिकारी हैं जो मजिस्ट्रेट के पद पर है, उन्हीं को केवल जो है मतदान देने का अधिकार था। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। इस प्रकार से अलग अलग जगह पर जो है अलग अलग क्राइटेरिया को जो है रखा गया था, उसको अगर जो है फुलफिल करता था तभी मतदान को दे सकता था, अन्यथा नहीं दे सकता था मतदान। आम जनता इस चुनाव में भाग ही नहीं ले सकता था, जिसके पास योग्यता थी केवल वही ही भाग ले सकता था। इस तरह से यह चुनाव सीमित व भेदभाव पर आधारित था। इस प्रकार से यह जो चुनाव करवाया जा रहा था वह भेदभाव था, वह सीमित था।
इस प्रकार से यहाँ पर समाप्त होता है। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। आपको अगर इस वीडियो से थोड़ी सी भी सहायता मिली हो दोस्तों तो आप अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें ताकि उसको भी लाभ मिल सके और अच्छा रिजल्ट जो है एग्जाम में ला सके। इसके अलावा आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें, इससे हमारा हौसला बढ़ता है और मैं आप लोगों के लिए बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लेकर आ पाता हूँ। आज के लिए इतना ही, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं किसी और वीडियो को लेकर। धन्यवाद।